तो अखिलेश और जैन दोनों कहते हैं कि परिवारवाद सिर्फ उनकी पार्टी में नहीं आपकी पार्टी में भी है राहुल गांदी भी कहते हैं कि परिवारवाद से जुड़े मतलब सेकंड जैनेरेशन लीडर्स तो आपकी पार्टी में भी है बहुत फर्क है ये फर्क अच्छा सवाल पूछा आपने मैं थोड़ा विस्तार से जवाब दूँगा बुरा मत मानिये लेकिन देश की जनता को मैं जूट के सामने सत्य समझाना चाहता हूँ एक परिवार से अलेक लोग जनता के बीच में जाएं एक परिवार से दो लोग जाएं तिन लोग जाएं और जनता उनको चुनाव करके भीजे वो एक राजनीती का पहलू है लेकिन दूसरा एक परिवार के लोग ही उस पार्टी के अध्यक्ष बने उस पार्टी के ट्रेजर उस पार्टी का पार्लामेंटी बॉर्ड बने पीता जी अगर नहीं कर सकतें तो बेटा अध्यव्त दर्टां कर सकता है ओंव मुड़ा हो गया तो उसका बेटा दर्ट करे पीता नहीं रहे तो पुत्र करें यह जो विराशत और वार्शा बारीश के रूप में चल रहा है है ज इन पार्टियों के जतने निगता देखा है, यह की परिवार के देखे है। दोनों पार्टीे। पंजाब में देखिये। परिवार वाली पार्टी आप हर्याना में देखिए परिवार की पार्टी उत्तर प्रदेश देखिए परिवार की पार्टी जारखंड देखिए परिवार की पार्टी आप तमिल लाणु में जाईए परिवार की पार्टी ये परिवार ही पार्टी चलाता है परिवार जो च यह दोनों को फर्क समझना होगा, कोई ऐसा कहकर के इतने बड़े पाप से भाग जाएं, यह नहीं चल सकता है, और मेरा मत है, परिवार वादी पार्टियां लोक तंत्र का सबसे बड़ा दुश्मन है, क्योंकि लोक तंत्र के मुर्भुत सिध्धानतों को ही वो न कारता है, परिवार को भचाओ, पार्टि बचे या ना भचे, परिवार को भचाओ, देश बचे या ना भचे, यह जब होता है, तब सबसे पहले ती होती है, परिवार वादी राजनीती इनसी कहती है, बेटा जैसा भी होगा, लेकिन वही अगला द Ping September Smack तब सबसे बड़ी के ईस्ध टैलेंट की होती है और सार्वजनिक जीवन में जितनी ज्यादा अधिक टैलेंट आये बहुत जरूरी है इसलिए राजनीतिक दलों का लोकतांत्री करण यह बहुत आवशक है परिवारवादी पार्टियां नए अच्छे नवजवानों को राजनीति से आने से रोकते हैं मान परिवार का मैं नहीं हो तो थोड़े दिन तो मेरा उप्योग होगा बाद में मुझे फैक देंगे मैं उनके काम आऊंगा तब तो चलूंगा लेकिन मैं राज्यकी भलाई के लिए काम करूंगा तो मैं नहीं चलूंगा सब नवजवान डर रहे सार्वजनिक जीवन में आन झाल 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